हेलो फ्रेंज दा प्रामिस से इसके 6 एपिसोड के इंडिंग में हम देखे थे नैन और फू एक बेट शेयर करते हैं और जब रात को नैन को सोने में डिस्टॉब होता है तो वो जाग कर देखता है कि फू नीन में नैन से सोरी मांग रहा होता है और नैन को हमेशा के लिए ज देट करना पसंद नहीं करता है तो नैन बोलता है कि वह अपने फ्रेंड को देट करना पसंद नहीं करता है क्योंकि नैन सुचता है कि अगर कोई अपने फ्रेंड को पसंद करता है तो वह कभी भी अपने फ्रेंड से आई कॉंटेक्ट नहीं करवाएगा मतलब कि अगर हम क मतलब कि यह दुनों एक time capsule बनाते हैं जो 15 साल बात इस जगा पर आकर इस box को निकाल कर अपने बच्पन के memories को यादगर बनाना चाहरे होते हैं और next scene में हम उस रात वाले scene को देखते है जब Nan fu के पास आकर सो जाता है तब ही fu का नियदा तोड़्य तोड़ता है कि यह dream के इतना खतरनाक था ये वो ड्रीम के बारे में बात कर रहा होता है जब फू नैन को अपनी फिलिंग के बारे में बता देता है और नैन फू के फिलिंग को जानकर गुसा हो जाता है और फू को हमेशा के लिए छोड़कर वहाँ से चले जाता है जिस वज़ा से फू का निंग तूट जाता है तब ही महाँ पर फू का आलरम लिंग करता है जो reminder आलरम वाला setting होता है जिसे देखकर फू कहीं पर जाने लगता है और next morning नैन ready होड़ा होता है तब ही महाँ पर फू आता है और नैन फू से पुछता है क्या वो फेस पर क्रीम लगाया है और ये कहते हुए फू का फेस को टच करता है और टच करने का दोरान उसे समझ में आ जाता है कि फू फेस पर क्रीम नहीं लगाया है तो नैन फू को खुद क्रीम लगाने के लिए देता है और जैसे ही फू लगाने चाता है तो वो ठीक से नहीं लगा पा रहा होता है जिस वज़ा से नैन खुद फू के फेस पर क्रीम अपलाई करता है और फू भी नैन के फेस पर क्रीम अपलाई करता है और अपलाई करने के दौरान ये दोनों एक दूसरे से फलट करने लगते है और इसके बाद ये दोनों रास्ते पर किसी का वेट कर रही होते है तब ही नैन के पास जीजी का कॉल आता है और जीजी नैन से कह रही होती है जो क्रीम यह सब फैक्टरि से ओर्डर किये थे, वो चेंज हो गया है जिस होजा से मान के इन से शिकायद करने वाला है और सब गल्ती नैन के उपर डालने वाला है तो जब जीजी नैन से इस बाहरे में बात कर रही होती है तभी मान अचाइनक से आ जाता है और जी जी से फून छीन कर班 करने लगता है और कह रहा हुता है कि नैन कब वापस Bangkok आएगा और कभ यह सब को ठीक करेगा जो नैन ने अभी प्रोब्लम क्रियेट किये है तो नैन यह सुनकर बोलता है कि वो करने बेंक आएगा और मान यहाँ पर फू का भी problem को sort out करने का बोलता है और फू का number मांगता है तो यह सुनकर नैन network खड़ाब होने का बहाना करके call cut कर देता है और फू यहाँ पर नैन से work के बारे में पुछता है तो नैन बोलता है कि वो आज कल busy रहता है और यह कहते हुए बोलता है कि जिसका हुम दोनों बैट कर रही है वो नहीं आएगा तब ही महाँ पर एक आईस्क्रिम वाला आता है जिसका यह दोनों बजबन से लेते थे और यह दोनों इस प्रसंनो परस दोना के साहए पहले के तरह ही उसके साथ जाने लगते हैं और next scene में फू अपने farm में coffee beans को collect कर रहा होता लिए देखको फोटो ले रहा होता है तो फु यह देखकर नैन को बुलता है और इस बॉकेट को पूरा सवत्सकुल करने को कहता है एक लेड़ी से मांगता है अपने स्कूंत मैशें रखने लगता हैं देखकरू चिर्इण करने को माना करता है इसके बाद ये दुनों lunch करते हैं और जब fu अपना काम कर रहा होता है तभी नैन इस फार्म का वीडियो बना रहा होता है तो fu अपने फार्म के बारे में बताने लगता है तभी fu के पास joy का call आता है और fu nen को call receive करने को बूलता है तो नैन call receive करता है और स्पीकर पर लगाता है और जो इस फू से कहरा होता है कि उसका डॉमिटरी यानि कि जो होस्टेल में फू रहता है उसका ओनर फू को रूम खाली करने का नूटिस दे दिया है और दूसरे जगवा पर सिफ्ट होने का बात करता है और नैन ये सब सुनते हुए फू से और फू को अपने काम नइगे ओने काम कर रहा होता है और फू को एक लेडी आवाज अवाज देती यह जिस्वजा से फू इस लेडी के पास छाता है और वो लेडी कहती है जो कौफी विसन सब के पास स्टॉक है और बोड़ा है तो ये सुनकर फू इन सब jogos से बिंस को पश कोफी और टो नन फुझ से बंखे बारे में पुछता है कि इतना सारा स्टॉक हुआ है तो कहते हैं कि वह इंग सेस्टॉक हुए जी स्टॉक पारा रहा है उसकि यह droog जाता है और और नैन एक विडियो बनाता है और जैसे ही स्टार्ट करता है तो फू काफी नर्वस हो जाता है जिस वजह से नैन का विडियो अच्छा नहीं बन पा रहा होता है और नैन फू को नर्मली से सब डिटेल बोलने को कहता है पर फू बहुत नर्वस होता है जिस वजह से कहता है क उससे यह सब नहीं होगा, यूँकि वो इन सब में अच्छा नहीं है, तो जैसे ही नैन यह सुनता है, तो वो फू को comfort करने के लिए बोलता है, यह फू डेवंटे का latest presenter है, तो क्या फू स्टूडियो में वापस जाना चाता है, यानि के नैन इन डिरेक्टली तोर पर फू से presenter बनने के लिए पूश्रा होता है, और वो अब डेरी हो जाता है, और फू बहुत ही confident के साथ अपने फाम के बारे में बताने लगता है, और नैन वीडियो बनाने लगता है, तभी नैन के पास मान के मसे जाता है, और मान नैन से फू का नमबर मंगता है, जिस वज़ा से नैन परिशान हो जाता है और फू नैन को परिशान देखकर पूछता है कि वह सब नैन को इतने डिस्टाब क्यों कर रहे हैं तो नैन बुनने लगता है कि ऐसा कुछ नहीं है बस वह सब अपनी न्यू प्रोजेट के लिए फिर से फू के साथ काम करना चाते है जिस वज़े से मैंने खूद इन सब को मना कर दिया था कि फू प्रेजेंटर अब नहीं बनेगा बट फिर भी मान तुम्हारा नमबर मांग रहा है इस बारे में डिसकस करने के लिए और जैसे ही फू यह सब सुनता है तो वह बोलता है कि लास्ट करते हुए फिर से वीडियो बनाने लगता है और फू अपने फान के बारे में बताने लगता है किस तरह वह सब कॉफी बनाते हैं और जैसे वीडियो बना रहे होते हैं तभी उन दोनों को ग्रैनी मिलती है और वह दोनों ग्रैनी के पास जाते है और ग्रैनी का कुछ के लिए फिर से प्रेजेंटर बने के बारे में पूछ रहा होता है जिस वजह से फूर बाद में बात करने के लिए कहकर कॉल कट कर देता है और हम मान को देखते हैं जो अपने फेस को गोल्डेन करके रखता है क्योंकि उसे जीजी करने को कहती है और मान जीजी से पुछता है कि वो कही थी अगर अपने face को golden कर देगा तो उसका कहा हुआ बात accept हो जाएगा पर ऐसा कुछ नहीं हुआ तो जीजी कहती है कि वो सिर्फ अपने face को golden किया है जिस वज़ा से ये तरीका काम नहीं आया कि मान को अपना पूरा body golden करना था तो मान ज्यादा मान ना करते हुए प्लान B के बारे में बात करने लगता है और हसने लगता है और जीजी प्लान B के बारे में पुछ रही होती है पर मान प्लान B के बारे में कुछ नहीं बताता है दूसरी तरफ नैन फू से पुछता है कि मान ने उसे क्या कहा तो फू कहता है जो कुछ भी नैन इससे पहले बोला था उसी बारे में मान बात कर रहा था और यहाँ पर गड़ानी इन दोना का बात सुनकर फू को प्रेजेंटर बनने के लिए बोल रही होती है और फू इसके लिए रेडी नहीं रहता है जिस वज़ा से नैन फू को घबराने को मना करता है और कहता है अगर फू इसके लिए रेडी नहीं है तो वो सब कभी भी फू को प्रेजेंटर बनने के लिए फोर्स नहीं करेंगे क्योंकि लास्ट टाइम वह प्रेजेंटर बना था तो अब वह सब अपने लिए न्यू प्रेजेंटर को खोज सकते हैं और यहां तक के इंसब के नज़र में दो तीन मोडल अभी भी है और फू यह सब सुनकर रिलीफ फिल करने लगता है तो इसे याद आता है कि टाइम कैप कैपसिल को रखा है और टैम कैपसिल को जमीन के अंदर से बाहा निकलता है और उस बॉक्स को खोल कर अपने समान को देखने लगता है जिसमें से एक यूनिफॉर्म होता है जिस पर बहुत सारे हाट स्टिकर लगे होते हैं और नैन बोलता है कि जो हाट इस शर्ट पर फू को अभी भी है तब हमें वह सींद दिखाया जाता है जब फू नैन के शड़ पर रहत बनाया था और वहां पर नैन अपने स्टिकर को काण करा होता है और फू से पुछता है कि उसके पास कितनी स्टिकर है और शल्ट के तरफ देखकर इस टिकर कांट करता है जिसवजा से च वालाना से स्टीकाल लेकर फू के शट पर लगा देता है तो फू नायन कोई पर्शन नहीं होना चाहिए कि उसे 130 लोग पसंड करते हैं यिस व्युछा से फू नायन के तभी नैन फू से लेटर के बारे में पुछता है, जो लेटर फू ने इस बॉक्स में रखा था, वो कहां पढ़ है, तो फू ये सुनका जूर बोने लगता है, कि वो कोई भी लेटर इस बॉक्स में नहीं रखा था, तभी लास्ट नाइट वाला सीन दिखाया जाता है, जब फू कहीं पर चले जाता है और फू इसी जगह पर आकर ये बॉक्स को जमीन के अंदर से बहा निकाल कर इसमें रखा हुआ लेटर को अपने पास रख लेता है बट फिर भी ने लेटर के बारे में पुछता है तभी ने को पार्टी आवाज देता है जो च्यांग माई में आता है और जब नैन फू को जोन होने के लिए बोलता है तो पार्टी फू को फोटो लेने के लिए बोल देता है जिस वजह से नैन को अच्छा नहीं लगता है और बेचारा फू फोटो लेने के लिए पार्टी को कहता है और अपना पुराना फोटो जो टाइम कैप्सूल से नि और वहाँ पर Nan party से कर वापस Bangkok चलने के बारे में बात कर रहा होता है और कहता है वहाँ पर जाकर सबसे पहले जो issue create हुआ है उससे sort out करेगा तो party यह सब सुनकर Nan को relax होने को कहता है और बोलता है कि वो यह issue को manage कर लिया है जिसे सुनकर Nan बहुत खुश हो जाता है और party के साथ happily बात करने लगता है और यह सब देखकर फू इन दोनों से कहता है कि या उन दोनों को job इतना important है तो Nan यह सब सुनकर बोलता है कि फू कभी भी इन सब के job को नहीं समझ पाएगा क्यूंकि इस field में हर एक company को overtake करके आगे बढ़ना होता है तो जैसे ही Nan यह सब बोलता होता है तो भी फू कहता है किसी काम में जल्दी नहीं करने के लिए क्यूंकि वो काम कभी भी अच्छा नहीं होता है तो हमें सबर करते हुए वो काम करनी चाहिए जिस वजह से हमें सोचने और समझने का निजरिया बहतर हो जाता है तो ये सब सुनकर पार्टी बोने लगता है कि फू एक कॉफी फार्मार है तो वो कभी भी रैट रेस के बारे में नहीं समझ सकता अगर वो सब फू के तरह सुलो डहकर काम काना सुयू कर दे तो वो दोना अपने लाइब में बहुत कुछ पीछे छोड़ देंगे तो फू ये सुनकर कहने लगता है कि उसका कहने का मतलब ये नहीं था कि वो दोना अपना करियर को गीव अप कर दे वो बस ये कहना चारा होता है अगर ये सब रखे तो ये दोनों स्टेस फुरी रहेंगे और मेहनत करना इस दुनिया का बिस ठिंक है और इसके बाद पार्टी मान के बारे में नैन से बात करने लगता है और कहता है कि मान सुचता है कि नैन इन सब से कुछ छुपा रहा है और यहां तक कि Nan खुद नहीं चाहता है कि Foo presenter बने तो यह सुनते हुए Nan इसारों से पार्टी को बोलने के लिए मना करता है और Foo को यह सब बाते माइन नहीं करने को कहता है और मेंड पॉंट को घुमाने लगता है तो पार्टी कहता है किया वो यहां पर Foo को प्रेजेंटर के लिए अगरी करवाने नहीं आया है तो जैसे ही पार्टी यह बोलता है तो Foo Nan से पुछने लगता है कि Nan पहले इन सब के बारे में क्यों नहीं बताया तो Nan कहता है कि वो जानता था कि Foo कभी भी इसके लिए रेडी नहीं होगा जिस वज़े से वो कभी भी Foo को फोर्स नहीं करना चाहता है तो Foo Nan को बोलता है अगर Nan इस बारे में पहले से बता देता तो वो अपना माइंड चेंज कर सकता था और हिल्प करने के लिए रेडी रहता और ये कहते हुए कौफी डिलीवर करने जाता है और इसके बाद ये तीनों कौफी डिलीवर करने जाते है और वहाँ पर Nan वाश्रूम में चले जाता है और जब फू कॉफी डिलिवर कर रहा होता है तब ही फू वहां से कुछ पानी का बोतल खरीद लेता है और जैसे ही पैसा निकालता है तब ही उसके पॉकेट से वो लेटर गिर जाता है और लेटर को गिरते हुए पाटी देख लेता है तो पाटी उस लेटर को नीचे से उठा तो फू यह देखर जेलिस फिल करने लग जाता है और ग्रानी यह देखते हुए नैन को कहती है कि उसके पास बहुत अच्छे फ्रेंड है सिर्फ फू को छोड़कर क्यूंकि फू हमेसा फार्म में ही रहता है और वो कभी भी किसी के साथ हैंग आउट नहीं करने चाता है और षो अच्छा नहीं लगडा होता है जिस वच्छा से फू जाने लगता है यह लेने के बहाशने से जैसे ही नैन फू के साथ जाने वाला होता है तो इसी वज़यßे वो फू को लेकर बहुत परिस् ERIC किसी भी परसंण से असानिंле कर बात नहीं कर्पाता है और नहीं वह अप दिखाया जाता है जब फू के फादर का फूनिरल होता है और फू बहुत जादा रो रहा होता है तो ग्राणी फू को इसके मदर के साथ मैलबॉर्ण रहने के लिए वोड़ रही होती है और फू मैलबॉर्ण जाने के लिए माना कर देता है और इसके बाद नैन ग्राणी को ब अगर फू इस बारे में रेडी हो जाएगा तो वो खुद उसे बता देगा और यह कहते हुए सुने के लिए चले जाती है और इसके बाद जब यह लेने जा रहा होता है तब ही पार्टी फू को उसका लेटर देता है और कहता है फू क्यों अपना फिलिंग नैन से छुपा कर रहा है और यहां तक कि फू को बहुत से हैसे चांस मिले है to recommend को मिस कर रहा है और यह कहते हुए बटा है विए फीनग ने बताने जा रहा हूं क्योंकि मैं और आपना फिलिंग छुपा नहीं सकता है और जिस तरह मैं चाहता हुर अगर अगर से एकसेप्ट करने के लिए जब पार्टी बोल रहा होता है तो फू उसे कुछ रिपलाई नहीं देता है जिस वज़े से पार्टी वहां से चले जाता है और नैन के पास आकर नैन से कहता है कि उसे कुछ बेस्ट फ्रेंड हो और मैं कभी भी तुम्हें एक फ्रेंड से बढ़कर कुछ नहीं सोचा तो जैसे ही नैन यह सब बोल रहा होता है तो यह सब सुनकर पार्टी रोने लगता है और पुछता है कि वह ऐसा क्यों नहीं कर सकता दूसरे लोग अपने फ्रेंड के साथ डेट करत रिस्पेक्ट देने के लिए और यह सब लक्रसों यहां और यहां पर यह सब यह जाता है सब घ्रटी अपने क्यों होता है और यहां होता होता है वह सब यादर को नहीं ल Grade कि आता है magari यह खुछता कि वह प्रेंड को ड.' सकता तो नैन बोलता है कि वो फ्रेन को डेट करना पसंद नहीं करता है और यह सब सुचते हुए फू जोई को कॉल करता है और जोई को कहता है कि दूसरा प्लेस देखने के लिए यानि के रहने के लिए जगा देखने को कहता है और यहीं पर ये एपिसोड खतम हो जाती है और यह कहते हुए काफी एक्साइटिंग न्यान को देखते हैं अगर आप सब्सक्राइब करना ना भूले और कमेंट करके ज़रूर अपना थौथ शेयर करें